Hello friends, myself Shabbir Hussain and you are watching Physio Talk. दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं elephantiasis के बारे में। पूरी जानकारी देंगे आज की वीडियो में आपको कि elephantiasis क्या होता है, कैसे इंसानों के अंदर ये बीमारी फैलती है और किस तरीके से इसका डायग्नोसिस किया जाता है और इसका इलाज किया जाता है। वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों elephantiasis, जिसको कि Lymphatic fliarisis के नाम से भी जाना जाता है, ये बहुत रेयर पैरासाइटिक डिजीज़ है। ये एक स्पेसिफिक पैरासाइट जो mosquito के अंदर पाया जाता है, जिसको कि हम roundworm कहते हैं, mosquito बाइट के ज़रिए से ये इंसानों के अंदर फैलता है। दोस्तों अगर किसी mosquito जिसके अंदर ये स्पेसिफिक पैरासाइट यानी कि roundworm है और उसने अगर ह्यूमन को बाइट किया और ह्यूमन के अंदर जब वो बाइट करता है तो ब्लड स्ट्रीम के थ्रू ये पैरासाइट ह्यूमंस के lymphatic system तक पहुंचता है और उसको डैमेज करता है। दोस्तों roundworm जो अपनी लाइफ साइकिल होते हैं वो ह्यूमन और mosquito के बीच में कंप्लीट करता है। तो जब ये mosquito के अंदर होता है तो लार्वा स्टेज में होता है, तो इसलिए ये mosquito को ज़्यादा हार्म नहीं पहुंचाता। पर जब ये इंसानों के अंदर पहुंचता है और ये अगर वहाँ पर मैच्योर होता है lymphatic system के अंदर, तो ये lymphatic system के अंदर मैच्योर होके lymphatic system को डैमेज करने लगता है, जिससे होता क्या है, लिम्फ बेसिकली lymphatic system हमारे शरीर में काम क्या करता है कि वो हमारे वेस्ट जो मटेरियल है उसको बॉडी से बाहर निकालने का काम करता है। जब ये पैरासाइट हमारे lymphatic system को डैमेज करता है तो हमारे जो लिम्फ नोड्स हैं वो स्वोलन होने लगते हैं और वो लिम्फेटिक्स वेसल्स को ब्लॉक कर देते हैं और लिम्फ नोड्स हमारे फूट जाते हैं और उस जगह पर पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा पेन होता है और स्वेलिंग देखने को मिलती है जिस भी पार्ट पर लिम्फ नोड्स अफेक्टेड होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर पैरों के अंदर लिम्फ नोड्स या लिम्फेटिक सिस्टम्स के अंदर ये पैरासाइट पहुंच गया और वहाँ के लिम्फेटिक्स को इसने डैमेज किया, जिसकी वजह से लिम्फ नोड्स वहाँ पर सूज गए और वहाँ पर ब्लॉकेज होने लग गया, तो धीरे धीरे ये जो सूजन है वो बढ़ती जाती है और आपको वो पैर और वो हाथ हाथी के पैर की तरह और हाथी के पैर की जो साइज़ होता है वैसा दिखने लगता है। तो इसीलिए elephantiasis को हाथी पाँव भी कहा जाता है। और दोस्तों कुछ इस तरीके से पेशेंट का जो लिम्ब है वो आपको देखने को मिलता है। इसी कंडीशन को हम बोलते हैं elephantiasis और Lymphatic fliarisis। दोस्तों अब बात करते हैं कि इसका डायग्नोसिस डॉक्टर कैसे करते हैं। दोस्तों माइक्रोस्कोप के अंदर जो ब्लड है उसको एग्जामिन किया जाता है, उसमें माइक्रोफ्लेयरी को एग्जामिन किया जाता है माइक्रोस्कोप के अंदर और आइडेंटिफाई आइडेंटिफाई किया जाता है पैरासाइट को। दोस्तों अब बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट की। ट्रीटमेंट के अंदर डॉक्टर्स पेशेंट को एंटीबायोटिक्स और एंटी पैरासाइटिक ड्रग्स देते हैं इसको ट्रीट करने के लिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताया elephantiasis और Lymphatic fliarisis के बारे में। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching Physio Talk.